Hey guys, welcome back to super fast English academy. दोस्तों लिखा हुआ है कि thanks God, thanks God यहाँ पर लिखा हुआ है और आगे लिखा है कि your family and you are safe, no error. इस पूरे सेंटेंस में आपको कहीं पर क्या कोई नज़र आ रहा है, कोई मिस्टेक? क्योंकि यहाँ पर देखिएगा, अब मैं आपको ज़्यादा वक्त नहीं दूंगा। यहाँ पर देखिए सबसे पहले लिखा हुआ है, ये जो लिखा है ना भाई, ये thanks God जो लिखा है, इस पार्ट के अंदर मिस्टेक है। ऐसा क्यों है? हमेशा आप याद रखना कि जब भी कभी इम्पेरेटिव सेंटेंस होते हैं, इम्पेरेटिव सेंटेंस मतलब जिनकी शुरुआत हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट के साथ होती है, उनको हम इम्पेरेटिव सेंटेंस बोलते हैं। अब यहाँ पर बोला गया है thanks God, तो ये गलत है क्योंकि इम्पेरेटिव सेंटेंस में जो सबसे पहले जो वर्ब आती है ना भाई, वो आप हमेशा याद रखें, वो हमेशा सिंगुलर फॉर्म में आती है, ना कि जो है सो माफ़ी चाहूँगा प्लूरल फॉर्म में आती है। तो मैं क्या करूँगा, ये जो एस लिख रहा है इसे मैं हटा दूंगा और यहाँ पर बन जाएगा thank God. ठीक है, हम लोग बोलते हैं thanks God, ये गलत है, thank God होगा मतलब भगवान का बहुत बहुत शुक्रिया, thank you. ठीक है, ये सब ऐसे आपने देखा ना thank you, तो वही तो है, thank के बाद क्या ऑब्जेक्ट आ गया यू, यहाँ पर क्या है thank के बाद गॉड आ गया। तो आप जो भी कर रहे हैं, अब ऐसा तो नहीं बोलते आप thanks you, ऐसा नहीं बोलते। ठीक है, चलेगा। तो पहला कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। आप याद रखना हमेशा कि जब भी कभी इम्पेरेटिव हो तो उसमें हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगानी है और उसमें कोई एस और एस नहीं आता। एक और चीज़ देखिएगा, आपको समझ में आ रहा होगा, ये देखिएगा इस वाले पार्ट में। अब देखिए your family and you are safe, एक चीज़ तो समझ में आ रही होगी कि आपका your family है और एंड है, यानी इस एंड से जो जुड़ा हुआ है your family and you, मतलब दोनों के दोनों प्लूरल हैं। और जब प्लूरल होता है तो आपको पता है कि वर्ब कैसी आती है, प्लूरल आती है। तो ये तो भाई पहला हो गया क्वेश्चन। ठीक है, अब मैं सेकंड पर चलता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी विद्यार्थियों ने ये क्वेश्चन का एकदम सही से फाइंड कर लिया होगा मिस्टेक क्या है। देखिएगा सेकंड वाले में we usually have, थोड़ा मैं कलर चेंज कर लेता हूँ इसका, हम्म, ये वाला कर लेता हूँ, चलेगा। देखिएगा we usually have the lunch at ten, यानी कि क्या वो ये बता रहा है कि हम यूजली मतलब सामान्य तौर पर हम दस बजे क्या करते हैं, लंच करते हैं। क्या ये सेंटेंस जो लिखा हुआ है क्या वो सही है या गलत है? तो इसके लिए मैं आपको जस्ट दो सेकंड का टाइम देता हूँ। देखो कि जब भी कभी लंच है ना, ये कॉमन नाउन होता है, और याद रखना कि कॉमन नाउन अगर कोई भी नाउन अगर कॉमन नाउन की तरह इस्तेमाल किया जाता है तो उससे पहले कभी दा नहीं लगाते। ये एक जब भी आप आर्टिकल पढ़ेंगे तो इसका एक क्या है, रूल है कि कॉमन नाउन अगर कॉमन नाउन की तरह ही इस्तेमाल हो रहा है तो उससे पहले दा का इस्तेमाल आपको नहीं करना है। तो ये समझ में आ गया। और बाकी देखिएगा यहाँ पर लिखा है एट टेन, ये एक समय है और जब भी कभी समय आ जाता है तो हमेशा उससे पहले आपको एट लगाना है। एट टेन ओ क्लॉक हो सकता है, एट नाइन ओ क्लॉक हो सकता है, या फिर एट टेन हो सकता है। तो वो तो समय है इसलिए वहाँ पर एट आ गया।
अच्छा आगे देखिएगा, याद रखना यहाँ पर हैज़ नहीं आएगा, हैव आएगा, क्योंकि जब भी कभी आई वी यू दे अगर आए तो हमेशा वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है, उसमें कोई भी एस और एस नहीं आती है। क्लियर है? चलिएगा आगे देखिएगा, आगे है एक सेंटेंस बड़ा ही अच्छा है। ये लिखा है कि please tell to me the story no errors. देखो ये मैंने ना क्वेश्चन से एकदम अच्छी तरीके से जो है टाइप किए थे और मैं चाहता था कि दस क्वेश्चंस इस बार बड़े अच्छे लिए जाएं, ज़्यादा परेशानी ना हो और आपको दस में से दस करना है, नहीं हो तो कोई बात नहीं। इसमें से एक चीज़ आप देखिएगा, जब भी कभी ये टेल टू मी जो लिखा है ना, इसके अंदर ही मिस्टेक है, और मिस्टेक क्यों है वो बताता हूँ। देखिए आपको पता होगा, कभी भी याद रखना ये दो चीज़ें, ये पिछली बार पेपर में आया था Airforce में, कि कभी भी अगर टेल आ जाए ना तो टेल के बाद ऑब्जेक्ट आता है तो उनके बीच में कोई कभी भी ना कभी टू वगैरह नहीं आता। लेकिन यहीं पर अगर से होता तो से के बाद अगर कोई ऑब्जेक्ट आएगा तो से और ऑब्जेक्ट के बीच में आपको टू लगाना है। लेकिन अगर टेल आ जाए तो टेल और ऑब्जेक्ट के बीच में कभी भी आपको टू नहीं लगाना है। तो ये दोनों चीज़ें आप क्लियर कर लीजिएगा, चाहे वो एक्टिव फॉर्म हो चाहे पैसिव हो। आपको पता होगा कि टेल का क्या होता है, टोल्ड हो जाता है। सेट वो होता है ना से टू, तो से टू का क्या हो जाता है, सैड हो जाता है। ठीक है भैया। अच्छा आगे देखिएगा, आगे क्वेश्चन है, तो फिलहाल में आप याद रखना कि टेल टू मी कीज यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू हट जाएगा। आगे he is not as stronger as his brother, यानी वो अपने भाई की तरह, जितना उसका भाई है उतना अपने भाई की तरह क्या है वो मजबूत नहीं है, स्ट्रॉन्गर नहीं है। क्या लगता है सेंटेंस के अंदर कहाँ पर मिस्टेक हो सकती है? तो मैं शुरुआत से ही चलता हूँ। अगर कभी भी ही, she, it या फिर एक का नाम आ जाए तो हमेशा आपको इज़ लगाना है, ये वाला तो एकदम सही है। आगे है not as stronger as his brother. देखिएगा आपने कंपैरेटिव, पॉजिटिव और सुपरलेटिव डिग्री का खूब पढ़ा होगा, मैंने खूब पढ़ाया था, चिंता मत करना, इस बार भी आप सभी को पढ़ाऊंगा, ठीक है। अब यहाँ पर एक चीज़ आपने देखा होगा, कभी भी अगर एज एज आ जाए, कभी भी याद रखना ये रूल होता है स्पेशली एज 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 ये रूल होता है, या फिर सो एज भी हो जाए, नो दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं। तो चाहे एज एज हो चाहे सो एज हो, हमेशा याद रखना इन दोनों के बीच में जो एडजेक्टिव आता है वो हमेशा पॉजिटिव एडजेक्टिव होता है, यानी पॉजिटिव डिग्री होती है। अंडरस्टैंड? उसमें कोई कंपैरिजन नहीं होता, क्योंकि ऐसा लगता है उसके भाई से कंपैरिजन किया जा रहा है तो कंपैरेटिव लगा दो, ऐसा नहीं करना है। एज एज हो तो याद रखना, ऐसे समझो, देखो ये दोनों ही सेम है ना, यहाँ भी एज है और यहाँ भी एज है, तो जब दोनों ही समान है तो न तो कंपैरेटिव होगा, कोई तुलना ही नहीं हो सकती जब दोनों ही समान है तो, और ना ही उनमें से एक बेहतर हो सकता क्योंकि दोनों के पास पाँच पाँच रुपये हैं, तो हमेशा उसमें भी जो डिग्री आएगी वो हमेशा पॉजिटिव डिग्री आएगी, इसलिए स्ट्रॉन्गर की जगह स्ट्रॉन्ग हो जाएगा। क्या हो जाएगा?
स्ट्रांग हो जाएगा इस जगह आपका राइट आंसर। उम्मीद करता हूँ कि आप सभी विद्यार्थियों ने ये आराम से पहचान लिया होगा। आगे देखिएगा कि one of the boys in my class have a car, no error. जल्दी से फाइंड करिएगा मिस्टेक क्या है सेंटेंस के अंदर, कि यहाँ पर एक चीज़ समझ में आ रहा है, ऑफ लिखा हुआ है। क्या लिखा है? ऑफ लिखा हुआ है ना। तो इसमें एक रूल होता है और ये रूल थोड़ा आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा कि देखिएगा यहाँ पर ये वर्ब है ना, और वर्ब से पहले ये वाला पूरा पार्ट क्या है, सब्जेक्ट है। तो याद रखना सब्जेक्ट में अगर लगातार दो प्रेपोजिशन आ रही हो, मतलब देखो एक प्रेपोजिशन ये आ गई और एक ये आ गई, तो पहली वाली प्रेपोजिशन से जो पहले आता है ना उसके अकॉर्डिंग क्या आती है यहाँ पर, वर्ब आती है। तो देखो वन लिख रहा है ना, तो वन लिख रहा है तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, हैव की जगह पर क्या आ जाएगा, हैज़ आ जाएगा। अच्छा, इसमें हमेशा याद रखना, इसमें दो तीन क्वेश्चंस बनते हैं, वो बता देता हूँ क्या बनता है। कभी भी वन ऑफ आ जाए, each of, either of, one of, ये आपको पता होना चाहिए, पिछली बार Airforce में पूछा गया था कि one of, each of, either of, इनके बाद ये जो नाउन आता है वो हमेशा प्लूरल आता है, लेकिन जो ये वर्ब आती है ना वो हमेशा कैसी आती है, सिंगुलर आती है। तो ये आप याद रखना, हैव की जगह पर क्या आ जाएगा, हैव आ जाएगा, तो हैव की जगह पर हैज़ आ जाएगा, ठीक है। आगे my bike is being serviced, मेरी बाइक जो है वो सर्विस्ड किया मतलब की जा रही है। So I am going to the office by walk. अब इसका मतलब है यहाँ पर जो सेंस दे रखा है ऑफिस जाने का, वो पैदल जाने का सेंस हो रहा है। तो जब भी कभी पैदल जाने का, कभी भी पैदल जाने का कभी भी अगर किसी सेंटेंस में अगर कभी सेंस निकले तो बाई वॉक नहीं बाई फुट लगा देना है। क्या लगा देना आपको, बाई फुट लगा देना है। बाई फुट का मतलब पैदल जाना, तो पैदल जाना में बाई वॉक नहीं आता, बाई फुट आता है। ये एकदम कॉन्सेप्चुअल है। यार इस सेंटेंस के अंदर आप सबने प्रेपोजिशन को फिल कर लिया होगा। मैं आपको बता दूं, जब भी कभी हम किसी परिवार में जन्म लेने की बात करते हैं तो ऐसे में आप हमेशा याद रखना कि बॉर्न के बाद ऑफ प्रेपोजिशन आपको लगा देना है, ठीक है। तो याद रखेंगे किसी परिवार में अगर जन्म लेने की बात हो रही है तो वहाँ पर आपको ऑफ लगा देना है। आगे बढ़ जाएंगे, देखिए आगे है कि she turn a deaf ear to my advice, यानी मैंने उसको एडवाइस दी और उसने क्या कर दिया कि अपना जिससे वो नहीं सुनता था वो वाला कान उसने मेरी तरफ कर दिया, टर्न कर दिया, मोड़ दिया। तो ऐसे में इसका मतलब क्या हो गया कि वो अनसुना कर रहा है, उसकी बातों को नहीं सुनना चाहता। तो अनसुने की स्पेलिंग को क्या बोलते हैं, डिसरिगार्डेड। क्या बोलते हैं, डिसरिगार्डेड। तो ये याद हो जाएगा कि टर्न अ डेफ ईयर का मतलब क्या होता है, डिसरिगार्ड करना, अनसुना कर देना, ठीक है। काफ़ी क्लोज ऑप्शन हैं तो याद रख लेना। आगे देखिएगा कि वन हु डिज़ाइंस बिल्डिंग्स, यानी ऐसा व्यक्ति जो बिल्डिंग्स को डिज़ाइन करता है उसको हम क्या बोलते हैं, देखिएगा उसको बोलते हैं आर्किटेक्ट। क्या होता है, होता है ना आर्किटेक्चर बड़ा अच्छा है तो वो आर्किटेक्ट होता है। तो आर्किटेक्ट यानी कि आपका बी वाला हो जाएगा। देखो मैशन क्या होता है, राजमिस्त्री जो घर को बनाता है ना भैया। आगे देखो अ बिल्डर मतलब जो बिल्डिंग्स को बनाता है ना।
एन इंजीनियर, ये तो आप जानते हैं अभियंता होता है। अब एक मैं आपको छोटा सा क्वेश्चन आप सबके लिए देता हूँ कि ऑकवर्ड की स्पेलिंग आपको इन चारों में से सही बतानी है, तो आप कमेंट करके अपना स्कोर बताइएगा। चलेगा, मैं बता देता हूँ ताकि आप स्कोर बता सकेंगे 10 में से 10 कितना हुआ। तो awkward A W K W A R D के ना, ऑकवर्ड मुझे लग रहा है थोड़ा अजीब लग रहा है ना, तो होता है ऑकवर्ड। चलेगा, अब मुझे आप कमेंट करके बताइएगा कि कितने विद्या-, विद्यार्थियों का 10 में से 10 स्कोर हुआ। कम है तो कोई बात नहीं, समय है, इम्प्रूव कर सकते हैं।
आप देखिएगा जैसे ये लिख रहा है इस जगह खाली जगह है, तो ये है देखो books are available in the library. अब मेरे समझ में ये आ गया कि बुक्स जो है काउंटेबल है तो लिटिल तो आएगा ही नहीं, तो जाहिर है सिर्फ मैंने फ्यू इस्तेमाल कर दिया। Are available in the library, तो ये बात आप समझिएगा कि यहाँ पर फ्यू तो नहीं आएगा, यहाँ पर अ फ्यू आएगा। क्यों? क्योंकि भाई वो बोल रहा है कि कुछ किताबें लाइब्रेरी के अंदर उपस्थित हैं, इसका मतलब वो पॉजिटिव बात कर रहा है। कुछ किताबें हैं तो कुछ किताबें हैं तो अ फ्यू आएगा, सभी किताबें हैं तो दा फ्यू आएगा, राइट ना। अगर ये नेगेटिव होता यानी फ्यू, अगर हम इस जगह फ्यू लिखते तो बताओ क्या ये सेंटेंस सही होता? जब अवेलेबल है तो जबकि फ्यू जो होता है वो नेगेटिव मीनिंग रखता है, और इसमें बोल रहा है कि लाइब्रेरी के अंदर किताबें अवेलेबल हैं, तो इसका मतलब फ्यू या लिटिल का तो कोई मतलब है ही नहीं, इसका मतलब अब वाला ऑप्शन आएगा। दा वाला क्यों नहीं आया? क्योंकि आगे सेंटेंस में कुछ कहा नहीं गया है संपूर्ण मात्रा के बारे में, कुछ मीनिंग हमें समझ सेंस से भी समझना होता है। आगे देखिए, आगे देखो, the class was attended by few boys that are insufficient in numbers. अब ये समझिएगा मैंने क्या क्या बोला कि ये देखो लिख रहा है फ्यू बॉयज, अब ये देखिएगा यानी the class was attendant, sorry the class was attended by few boys that are insufficient in numbers. अब नंबर की बात की जा रही है, यानी क्लास में जो बच्चे जो, uh, उपस्थित थे, बाय फ्यू बॉयज कुछ लड़कों के, uh, द्वारा, that are insufficient in number, number में क्या थे वो इनसफिशिएंट थे। तो ऐसे में आपको ये समझ लेना है कि क्लास के अंदर कुछ, अ, जो है बच्चों की बात की जा रही है, तो कुछ की बात की जा रही है, इसका मतलब क्या हो जाएगा यहाँ पर अ फ्यू यहाँ पर राइट हो जाएगा। तो ये चीजें जो छोटी-छोटी चीजें आपको समझ लेनी है और इसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। जब आप समझ जाएँगे तो आपको ये जो लिटिल और फ्यू वाला कंफ्यूजन है वो दूर हो जाएगा। आगे देखिएगा, अब लिटिल का भी सेम बता दिया, अनकाउंटेबल है वाटर तो मैंने लिटिल लगाया, नॉलेज अनकाउंटेबल है तो अ लिटिल लगाया, शुगर अनकाउंटेबल है तो मैंने लिटिल वाला ऑप्शन लगाया। ये चीज आपको समझ ली है। चलिएगा आगे मैं आपको बता देता हूं क्या, एंड पूरा भरोसा है मुझे आपको ये समझ में बिल्कुल आ गया होगा। चलिएगा आगे बढ़ जाते हैं।
आगे आगे आगे, ये क्या आ गया, ये देखिएगा नॉलेज जो है वो अनकाउंटेबल है, इसका मतलब इस वाले ऑप्शन में फ्यू तो आएगा ही नहीं। आगे देखो knowledge is a dangerous thing, अब इसमें क्या लिटिल आ सकता है क्या? नहीं। देखो वो ये बोल रहा है कि जो आपके पास नॉलेज है, जो जानकारी है, वो कैसी होती है? खतरनाक जानकारी होती है। भाई कौन सी जानकारी खतरनाक होती है सर? यदि आपके पास कुछ जानकारी ही नहीं है तो खतरनाक कैसी? इसका मतलब है खतरनाक तब होगी जब आपको मतलब कम जानकारी हो, कम जानकारी हो और आप बड़े निर्णय लेंगे तो जाहिर है वो खतरनाक साबित होगी। तो ऐसे में जाहिर है कि यहाँ पर लिटिल नहीं, यहाँ पर अ लिटिल आना चाहिए। अ लिटिल नॉलेज यानी कि कुछ जानकारी, कुछ जानकारी आपको क्या है वो डेंजरस थिंग होती है, यानी कि खतरनाक होती है। तो कुछ जानकारी होगी आपके पास तभी तो खतरनाक होगी। देखो संपूर्ण जानकारी तो खतरनाक नहीं हो सकती है, आप मीनिंगफुल भी सेंटेंस देख सकते हैं। संपूर्ण जानकारी खतरनाक कैसे हो सकती है, राइट? और एक है लिटिल नॉलेज, कुछ जानकारी ही नहीं है तो वो खतरनाक नहीं होगी। इसका मतलब कुछ जानकारी है जो बिल्कुल सही है गलत है पता ही नहीं है, तो जाहिर है वो खतरनाक होगी। तो यहाँ पर है अ लिटिल आएगा।
आगे देखिएगा, the doctor confidently said that there was little hope of his survival. Doctor ने कॉन्फिडेंटली एकदम कह दिया था कि भाई उसके जिंदे रहे सर्वाइवल की मतलब उम्मीद जो है वो आ, कुछ उम्मीद है। अब आप ये समझिएगा कि अ, अगर उम्मीद की बात कर रहा है कि कुछ उम्मीद थी ये, तो ऐसे में लिटिल नहीं, यहाँ पर अ लिटिल आना चाहिए, यानी कि अ लिटिल होप, कुछ उम्मीद है। तो ये यहाँ पर मीनिंगफुल सेंटेंस आपको देखने को मिलेगा। चलेगा, अब मैं आगे कुछ नियम बता देता हूं आपको। अच्छा देखो, ऑल वाले में कल कुछ बच्चों को डाउट आ रहा था तो वो मैं क्लियर कर देता हूं। जैसे सुपरलेटिव का अगर कोई सेंटेंस हो और उसमें ऑल लिख रहा हो तो भाई ऑल के बाद अदर का इस्तेमाल नहीं होता। सुपरलेटिव डिग्री के केस में ऑल के बाद अदर नहीं लगाते। ऑल के जैसे लिख रहा है ऑल अदर बॉयज, ऐसा नहीं होता। ऑल के बाद अगर प्लूरल काउंटेबल नाउन आता है तो आप वहां पर दा लगा सकते हैं, ऑल द बॉयज, इस तरह से। तो देखो बस ये याद रखना है कि ऑल के बाद यदि प्लूरल काउंटेबल नाउन आ रहा है तो आप दा लगाइए, दा लगाइएगा और दा लगाइएगा। ये चीजें जरूरी हैं, याद करना है। अगर देखो ऑल के बाद अगर ये, अ, जो नाउन आएगा वो अनकाउंटेबल है, जिसे आप नहीं गिन सकते, तो वहां पर आपको दा नहीं लगाना है। ऑल के बाद दा, दा, दा तभी आएगा जब वो प्लूरल काउंटेबल नाउन हो, लेकिन यदि अनकाउंटेबल नाउन आ रहा है मतलब आप उसमें दा नहीं लगाएंगे। देखो यहाँ पर कोई दा नहीं लिख रहा है। और देखो वाटर है, शुगर है, ये सब क्या है, अनकाउंटेबल है। और जब अनकाउंटेबल है तो मतलब क्या रहा, फ्यू या लिटिल, लिटिल वाला ऑप्शन आएगा। अब अ लिटिल आएगा या द लिटिल, वो डिपेंड करता है ऑप्शन के ऊपर, या ऑप्शन नहीं सॉरी सेंटेंस के ऊपर डिपेंड करता है। अच्छा देखो इसमें थोड़ा सा मैं एक डाउट क्लियर कर देता हूं बच्चों का कि his all friends and all his friend, गुरुजी इस दोनों में जो है वो सही कौन सा है। देखो भाई एकदम मैं क्लियर कर देता हूं कि ऑल हिज फ्रेंड ये एकदम सही है। हमेशा आप याद रखना
कि कभी भी ये जो ऑल होता है उससे पहले आप कोई भी पजेसिव नहीं लगा सकते, माई योर हिज नहीं लगा सकते हैं। तो ये देखो जो लग रहा है ये गलत है। हाँ, आप ये कर सकते हैं कि अगर आपको पजेसिव ही लगाना है तो बताओ पजेसिव जो लगता है वो किसी नाउन से पहले लगता है ना भैया, तो नाउन तो सिर्फ फ्रेंड है, ऑल तो एक एडजेक्टिव है, तो ऐसे में आप सिर्फ ये वाला आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ऑल के बाद आप पजेसिव प्लूरल नाउन लिख सकते हैं, लेकिन ऑल से पहले आप पजेसिव नहीं लगा सकते। ये चीज आप थोड़ा-थोड़ा याद रखिएगा। आगे देखो, whole boys were engaged in their personal work, ये सेंटेंस लिखा है और आपको समझ लेना है कि यहाँ पर होल जो है वो जाहिर से सभी सेंटेंसेस गलत है, क्योंकि मैं बता सकूँ। ऐसे में देखो अगर ये प्लूरल काउंटेबल नाउन यदि आपको कहीं लिख रहा है और आगे अगर होल लिख रहा है तो आप होल की जगह पर आप ऑल दा लिख सकते हैं। होल तो आएगा ही नहीं, ऑल दा आएगा यदि प्लूरल काउंटेबल नाउन यदि दिया होता है तो। तो होल की जगह पर आप ऑल दा इस्तेमाल करेंगे। और दा क्यों आया? क्योंकि ऑल और बॉयज, ये जो बॉयज है प्लूरल काउंटेबल नाउन है। आगे देखिए, आगे देखिएगा, he is last person entered in the auditorium. अब देखो भाई लास्ट के दो मीनिंग होते हैं, इन दोनों को आप समझ लीजिएगा। देखो लास्ट एक तो होता है कि जैसे last month, last year, last week, last Sunday, यानी कि कोई टाइम को बताता है लास्ट से, यानी अंतिम रविवार, अंतिम साल। और एक होता है क्रम को बताने में, आप जैसे आपने वो पढ़ा है ना, अरे क्रम प्रच-, क्रम परीक्षण, अरे वो नहीं देखा क्या, एक लाइन पर मतलब जो है दाएँ से है ना, लेफ्ट से राइट से, पूरब से, इस तरह से लिखा होता है ना, होता नहीं होता। सीट अरेंजमेंट का भी आपने रीजनिंग में पढ़ा होगा, तो उनमें लास्ट वाला ऑप्शन बहुत ज्यादा है। तो लास्ट का मतलब बिल्कुल अंत में, इसके बाद कुछ है ही नहीं, राइट ना। तो लास्ट का मतलब होता है यदि वो क्रम यानी कि कोई पोजीशन के बारे में बात कर रहा हो तो आप जो है लास्ट से पहले दा लगा सकते हैं। अरे मैं आपको सीधी सी बात बता दूँ, आप ज्यादा परेशान ना हो, यानी दा लास्ट, यानी कि अगर पोजीशन की बात कही जा रही हो, स्थिति की बात की जा रही हो, तो लास्ट से पहले, फर्स्ट से पहले आप यहाँ पर दा लगाएँगे। लेकिन यदि किसी टाइम की बात कही जा रही हो, यानी कि कोई समय की बात की जा रही हो, तो फिर आप लास्ट से पहले इस दा का इस्तेमाल जो है वो नहीं करेंगे, राइट। आ रहा है कि नहीं आ रहा? ऐसे ही अगर यहाँ पर नेक्स्ट होता तो अगर टाइम की बात कर रहा है तो भी हम दा का इस्तेमाल नहीं करेंगे। इसका मतलब लास्ट का उल्टा क्या होता है? नेक्स्ट, सॉरी लास्ट का मतलब, सॉरी लास्ट का उल्टा क्या होता है? फर्स्ट होता है। तो ऐसे में जायज है कि यदि टाइम को शो करते हैं तो वहाँ पर हम, अ, जो है आर्टिकल नहीं लगाते हैं। आगे बढ़ जाइएगा, अ, स-, देखिएगा द लास्ट मंथ। अब देखो मंथ आ गया, ये टाइम को बता रहा है, तो जायज है इस लास्ट से या फर्स्ट से पहले आप दा नहीं लगाएँगे।
आगे देखिएगा, आगे देखो, the child goes to the school daily by bus. ये पढ़िए आप, द चाइल्ड सिंगुलर है, singular verb, to the school daily by bus. अच्छा भैया एक चीज और आप याद रखें, बाई के बाद अगर कोई ट्रांसपोर्ट की चीज आती है, बस है, कार है, रेलगाड़ी है या फिर एरोप्लेन है, तो हमेशा यहाँ पर कोई दा का इस्तेमाल जो है वो नहीं होता। ये कई बार रिपीट हुआ है जो कि गलती होती है। अच्छा देखो यहां पर देखिए गोज टू द स्कूल जो लिखा है वो दा नहीं आएगा। ऐसा क्यों नहीं आएगा, हमेशा आप याद रखना, एक होता है प्राइमरी जो पर्पज है, एक होता है सेकेंडरी पर्पज। यानी कि अगर मैं आपसे ये बोलूं कि मेरा बेटा स्कूल नहीं जाता है या फिर मेरी बेटी स्कूल जाती है, तो इसका मतलब क्या रहा, आपके दिमाग में सीधे सिर्फ एक ही ध्यान आएगा कि वो पढ़ाई लिखाई की बात कर रहे हैं, स्कूल में पढ़ने की बात कर रहे हैं। तो ये होता है primary, you know primary purpose है। लेकिन सेकेंडरी पर्पज क्या होता है, मैंने कहा मेरी मम्मी आज स्कूल नहीं गई, इसका मतलब आप क्या समझेंगे कि हो सकता है बेटा या बेटी को खाना देने की बात की जा रही हो या कोई फीस जमा करने की बात की जा रही हो। तो आप ये समझ सकते हैं ना सेंटेंस को पढ़ करके आप इसे प्राइमरी या सेकेंडरी का आप जो है अलग-अलग डिफरेंस वेरी कर सकते हैं। तो ऐसे में आप हमेशा याद रखें, यदि मीनिंग अगर सेंटेंस का जो मतलब है वो सिर्फ जो शब्द लिखा है सिर्फ वही बताता है, इसका मतलब है कि वहां पर आप दा इस्तेमाल नहीं करेंगे। लेकिन यदि कोई दूसरा मतलब दे रखा है इसका, वो पढ़ के ही समझ में आएगा, तो आप दा लगा सकते हैं। अब ये समझिएगा, बच्चा जो है वो बस के द्वारा रोजाना स्कूल जाता है, तो इसका मतलब जैसे ही कोई भी पढ़ेगा समझ में आएगा वो पढ़ाई लिखाई की बात कर रहा है, तो पढ़ाई लिखाई यानी जो है प्राइमरी इसका पर्पज की बात कर रहा है, तो दा नहीं आएगा। आगे देखिएगा, आगे देखो, the patient in admitted, the patient is admitted to the hospital, या फिर आप सीधे एडमिटेड करिएगा, the patient admitted to the hospital. अब ये क्या सही है क्या? पेशेंट जैसे ही हमने नाम सुनेंगे तो हॉस्पिटल में क्या होता है, ट्रीटमेंट के लिए जाया जाता है, तो इसका तो मतलब जैसे पढ़ा वैसे ही मतलब निकल रहा है, इसका मतलब दा का इस्तेमाल यहां नहीं होगा। आगे देखिएगा, the parents are invited to school. अब ये बताइए, टू स्कूल ये तो गलत बात हुई ना, पेरेंट्स का संबंध स्कूल से क्या है भैया, माँ बाप थोड़ी पढ़ेंगे। एक नहीं, माँ बाप पढ़ते तो हैं, लेकिन जब भी कोई सुनेगा कि मेरे मम्मी पापा स्कूल बुलाए गए, तो इसका मतलब क्या रहेगा बताओ, पढ़ने के लिए थोड़ी बुलाए गए वो। हो सकता है अपने बच्चे की जो है वो रिपोर्ट्स बरा दिखाने के लिए, स्कोर रिपोर्ट्स दिखाने के लिए उनको बुलाया हो, फीस जमा कराने के लिए दिखाया हो, या बच्चे शैतानी कर रहा हो तो उसके लिए दिखाया हो। तो ऐसे में जायज है कि आप टू के बाद और उस प्लेस से पहले आप दा लगाएंगे। उम्मीद करता हूं मेरे मित्रों आप सबको समझ में आ रहा होगा। I went to hospital to meet my ailing friend.
इसका अब देखिए वो कह रहा है कि भैया मैं इस अपने फ्रेंड में एलिंग फ्रेंड से मिलने के लिए हॉस्पिटल गया। तो एक बात आप मुझे बताइए, मैं अगर किसी से मिलने के लिए, खाना देने के लिए, दवाएं देने के लिए, पैसा देने के लिए या फिर लुक आफ्टर करने के लिए यदि मैं हॉस्पिटल जाता हूं तो जाहिर है कि मेरा सेकेंडरी पर्पज है, वहां पर मैं खुद के इलाज के लिए नहीं जा रहा हूं। जब मतलब दूसरा हो तो आपको याद रखना उस प्लेस से पहले और टू के बाद दा लगा देना है। तो यहां पर याद रखना यहां पर टू आ जाएगा, सॉरी दा आ जाएगा, ठीक है। अच्छा देखो मैंने यहाँ पर कल एक चीज बताई थी जो मैं एक बार दोबारा बता रहा हूं क्योंकि ये सर कई बार रिपीट हुई है, मैं नहीं चाहता कि आपका नंबर कटे। हमेशा आप याद रखना कि Rohit is the better of the two actors. कभी भी ऑफ द टू आ जाए, ऑफ द टू और कंपैरिजन की बात की जा रही हो, सिलेक्शन की बात की जा रही हो, तो हमेशा आप याद रखना कि इस कंपैरेटिव डिग्री से पहले हमेशा दा का इस्तेमाल होता है। किसका होता है? दा का इस्तेमाल होता है। अब एक बच्चे ने मुझे कमेंट कल किया था कि गुरुजी आप एल्डर और ओल्डर में फिर क्या अंतर होता है? देखो पहली बात तो एल्डर के बाद कंपैरिजन में टू आता है, लेकिन ओल्डर के बाद कंपैरिजन के लिए देन आता है। एक तो ये अंतर हो गया। एक एल्डर जो होता है वो अपने परिवार, अपने रिलेशन का कोई बड़ा भाई है, वहां आप एल्डर लगाइएगा। Understand, you are my elder brother, understand. तो अब आप ये समझेंगे अपने खुद के रिलेशन में अगर बात की जा रही हो, कोई बड़ा है छोटा है, तो वहां पर एल्डर लगाएंगे बड़े के लिए। लेकिन अगर रिलेशन में नहीं है, सिर्फ भैया लगता है, तो जाहिर है कि वहां पर ओल्डर आप लगा सकते हैं। चलिएगा आगे बढ़ जाते हैं। ये मैंने आपको कल बताया था, कल पेपर में आया था, मैं एक पेपर पढ़ रहा था, नाम नहीं बताऊंगा वरना आप बबक जाएंगे। तो ऐसे में क्या है कि उसमें ये जो है क्वेश्चन इस तरह से आया हुआ था, ये अलग था लेकिन जो कॉन्सेप्ट था वो यही था। यानी कि देखो जब यदि दो विचारों की तुलनात्मक उल्लेख करना हो जहां वाक्य से जितना उतना का अर्थ निकले। अब देखो कितनी रामायण लिख रही है ना, इसीलिए मैं इन रामायण को नहीं नहीं लिखता हूं, नहीं आपको दिखाता हूं। सीधी सी बात यार कि अगर दो सेंटेंस हो, दो सेंटेंस है ना, देखो सब्जेक्ट वर्ब सब्जेक्ट वर्ब, यानी कि एक सेंटेंस में एक सब्जेक्ट वर्ब, ऐसे समझो। तो ये दो सेंटेंस है, तो दोनों सेंटेंसों की शुरुआत यदि इन दोनों में से एक की शुरुआत यदि दा कंपैरेटिव डिग्री से होती है तो दूसरे वाले सेंटेंस की भी शुरुआत दा कंपैरेटिव से होती है, राइट। या फिर ऐसे सेंटेंस दिया होता कि ये हट जाता और यह लग रहा है you read the more you learn, समझ जाना कि इस सेंटेंस से पहले आपको दा कंपैरेटिव लगाना है, राइट ना। तो अच्छा एक और चीज मैं बताऊं, ऐसे गलती भी नहीं बनेगी, ये सिर्फ इस तरह से गलती लिखी आएगी, ये खाली जगह आ जाएगा, more you read the more you learn, समझ जाना यहाँ पर आपको दा लगा देना। अब ये मत सोचना कि कंपैरेटिव से पहले दा क्यों लगाया, देखो यहाँ पर भी दा लग रहा था और पीछे वाले में भी मैंने दा लगाया है, तो ये चीजें अपवाद के रूप में इन्हें आप याद कर लीजिएगा। चलेगा दोस्तों, मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। वीडियो को लाइक।